नमस्कार दोस्तो करेंट अफियर्स की इस पार्टस में आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तो इस चैनल को सब्स्राइब करें वीडियो को लाइक करें और शेर कर दें दोस्तो दोस्तो देखते हैं इस महिने का आच्छा करेंट अफियर्स क्या है दोस्तों पहला करेंट अफियर्स है भारत के पहले पर्थम केंद्रिय केमिकल वाट टेकनलोजी संस्थान की अस्थापना किस राज्य में की जाएगी जी हाँ दोस्तो आप सवाल को एक बार फिर समझेए भारत के पहले प्रतम केंद्रिय केमिकल एवं टेकनोलोजी संस्थान की अस्थापना किस राज्य में की जाएगी तो दोस्तो इसका उत्तर है गुजरात में जी हाँ दोस्तो भारत के पहले केंद्रिय केमिकल टेकनोलोजी की अस्थापना गुजरात में की जाएगी दोस्तो भारत के पहले केंदरी केमिकल टेकनिकल इंजनियरिंग टेकनोलोजी संस्थान की अस्थापना गुजरात में की जाएगी इसका उदेश्य रसायन उध्योग को बढ़ावा देना है इसकी घोसना राज्य रसायन वह उर्व वरक केंद्रिय मंत्री द्वारा की गई है दोस्तों देखते हैं दूसरा करेंट अफियर्स आज का दूसरा महतुपून करेंट अफियर्स है राष्ट्रिय जन्जातिय उत्सव आदी महोत्सव का आयोजन किस छेत्रक में किया जा रहा है जिहां दोस्तों राष्ट्रिय जन्जातिय उत्सो है आदी महोच्षो इसका आयोजन किस छेत्र में किया जा रहा है दोस्तो उत्तर होगा लेह लद्दाख में जी हां दोस्तो नौ दिवस्य राष्ट्रिय जन्जातिय उत्सो आदी महोच्षो का आयोजन केंद्रिय जन्जातिय मामले मंत्राले तथा ट्राइबल कोपरेटिव मार्केटिंग डेवलोपमेंट फेडरेशन ओफ इंडिया यानि कि TRIFED के द्वारा किया जा रहा है तो दोस्तो आपने समझ लिया होगा कि राष्ट्रिय जन्जातिय उत्सो आदी महोच्षो का आयोजन लेहलदाक में किया जाएगा दोस्तो बढ़ते हैं अगले करेंट अफियर्स की ओर जो आपके लिए बेहद महत्यपूर्ण है जिहां दोस्तो तीसरा करेंट अफियर्स है किस राज यने विलेज वॉलेंटियर सिस्टम ध्यान दिजेगे दोस्तो सवाल को कॉस्चिन को आप ध्यान दिजे किस राज यने विलेज वॉलेंटियर सिस्टम लौंच किया है दोस्तो इसका उत्तर होगा आंध्रे प्रदेश जी हां दोस्तो विलेज वोलन्टियर सिस्टम आंध्रे प्रदेश ने लॉंच किया है और दोस्तो आंध्रे प्रदेश के मुख्यमंत्री Y.S. जगन मोहन रेड़ी ने सरकार का फ्लैक्शिप कारेकरम विलेज वोलन्टियर सि लोगों के घर तक सरकारी सेवा उपलब्ध करवाना है इस संदर्भ में मुख्यमंत्री जगन मोहनरेडी ने बिजय वाडा में घोसना की तो दोस्तो आपने समझ लिया कि विलेज वोलंटियर सिस्टम आंध्र परदेश में जगन मोहनरेडी जी ने लॉंच किया है और इसका उदेश्य है सरकारी योजनाओ को घरों तक पहुंचाने का कारेड़ जी हां दोस्तो देखते हैं चौथा करेंट अफ्यर्स कौन सा है दोस्तो सवाल को ध्यान दिचेगा किस मंत्राले ने किस मंत्राले ने राज्य सर्वेक्षन ग्रामीन को लॉंच किया है और इसका उत्तर होगा दोस्तो जल शक्ती मंत्राले जी हां दोस्तो जल शक्ती मंत्राले नहीं दिल्ली में केंद्रिय जल शक्ती मंत्री गजेंद्र सीं सेखावत ने स्वाक्ष सर्वेक्षन ग्रामीन 2019 लॉंच किया 45 दिन तक चलने वाले इस सर्वेक्षन का उदेश्य ग्रामीन समुदायों को स्वक्षता इस्थिती को सुधारने के लिए के लिए प्रिरीत करना है दोस्तो देखते हैं अगला कौन सा करेंट अफ्यर्स है याने की पांचवा और आखरी करेंट अफ्यर्स हमारा है ध्यान दिजेगा दोस्तो सवाल को हाल ही में सुर्ख्यों में रही एश्वर्या पिस्थिती किस राज्य से है इनका उत्तर होगा करनाटक एबार सवाल ध्यान से देखिए ताकि आपको समझ में आ जाए हाल ही में सुर्ख्यों में रही एश्वर्या पिस्थिती किस राज्य से है दोस्तो सवाल को ध्यान देने के लिए आप एश्वर्या राय को भी माइंड मिले सकते है आप समझ सकते हैं कि आश्वर्या राय से आश्वर्या पिस्थिती ये दूसरी है हाल ही में सुर्ख्यों में रही एश्वर्या पिस्थिती किस राज्य से है दोस्तो इसका सही जवाब होगा करनाटक जी हाँ दोस्तों और दोस्तों करनाटक एश्वरया पिसई जी हाँ दोस्तों एश्वरया पिसई मोटर इस्पोर्ट्स में जी हाँ मोटर इस्पोर्ट्स में विश्व खिताब जीतने वाली पहली भारतिये बन गई हैं उन्होंने महिला स्रेनी में एफ आई एम यानि फीम वर्ल्ड कप का खिताब अपने नाम किया यह खिताब उन्होंने हंगरी के वार पालोता में जीता है जी हाँ दोस्तो एस वरेपी सही करनाटक की रहने वाली हैं तो दोस्तो यह था आज का करेंट अफियर्स जी हाँ दोस्तो और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तो वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तो अपने दोस्तों को इस वीडियो को शेयर कर दिजेगा और दोस्तो एक important कि आप bell की icon को दबाईए ताकि हमारे सब ही current affairs की notification आपको जैसे ही update होंगी आपको सबसे पहले पाप्थ हो जाएंगी तो दोस्तो अगले current affairs तक के लिए हमें इजाज़त दें और आप continue अपनी तैयारी जारी रखें किया आप किसी भी competition में हिस्सा लेने वाले हैं हमारी सुप कमना है कि आपको जल्दी सफलता मिलेगी और दोस्तो इसी आसा के साथ की हमारे चैनल सबस्क्राइब कीजिएगा हमें इजाज़त दीजिए नमस्कार